भाई रिसेंटली मेरे एक जानकार के घर कुछ बहुत ही अनएक्सपेक्टेड मेहमानों का आना हुआ। ये थे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के लोग जिन्होंने आकर इन लोगों के ऊपर दस हजार रुपए का जुर्माना लगाया। कारण कारण ये था कि इन लोगों ने कुछ दिन पहले अपने घर के प्रीमाइसेस में खड़ा हुआ एक नीम का पेड़ बिना फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की इजाजत लिए काट दिया था। ऐसे में सवाल ये उठता है कि क्या पेड़ों को काटना एक दंडनीय अपराध है? अगर हाँ तो क्या है प्रावधान? और दूसरी बात ये कि क्या मैं अपनी प्रॉपर्टी में खड़े हुए किसी पेड़ को काटता हूं तो मुझे उसके लिए किसी की इजाज़त लेनी होगी? इन सभी चीज़ों को आज हम डिस्कस करेंगे अपनी इस वीडियो में। Welcome to StudyIQ, my name is Chand Kuba. Let's begin with the video. सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कि सबसे मुख्य कानून कौन सा है भारत में जो कि पेड़ों की कटाई को या पेड़ों के संरक्षण को रेगुलेट करता है। हमें देखने को मिलता है कि इंडिया का जो मेन कानून है वो है Indian forest act 1927। अब ये एक ऐसा कानून है जिसके तहत हर स्टेट गवर्नमेंट को अपने अपने एरिया के लिए यहाँ पर कुछ रूल्स या रेगुलेशंस या कुछ नियम बनाने होते हैं जिसके अकॉर्डिंग पेड़ों को संरक्षित किया जा सकता है। इस कानून के बाद हमें देखने को मिलता है कि कुछ स्टेट्स ने अपने लेवल पर भी कुछ और कानून बनाए हैं पेड़ों को संरक्षित करने के लिए, प्रिजर्व करने के लिए। जैसे कि महाराष्ट्र का एक कानून है, बहुत ही अच्छा कानून है, Maharashtra urban areas preservation of trees act 1975। Delhi का भी ऐसा ही कानून है, Delhi preservation of trees act 1994। And इसी तरह से कर्नाटका का भी कानून है, वेस्ट बंगाल में भी कानून बनाया गया है। ये तो बात हुई स्टेट्स के कानूनों की। अब कुछ शहरों के लेवल पर यानी कि सिटीज के लेवल पर भी कुछ यहाँ पे रूल्स एंड रेगुलेशंस हमें देखने को मिलते हैं। जैसे चेन्नई हो गया, गुरुग्राम हो गया, इन शहरों ने यहाँ अपने लिए एक रेगुलेशंस का सेट बनाया हुआ है जो कि रेगुलेट करते हैं पेड़ों की कटाई को। अब ये तीन तो हैं मुख्य सोर्स या मेन सोर्स ऑफ law जो कि पेड़ों की कटाई को रेगुलेट करते हैं या पेड़ों की कटाई को रोकते हैं एंड पेड़ों को प्रिजर्व करने में हेल्प करते हैं। अब मेन प्रोविजन हम देख लेते हैं, यहाँ पर सेक्शन 30 जो है वो मेन प्रोविजन है Indian forest act का, जो कि आज हमें देखना है। सेक्शन 30 Indian forest act का क्या करता है, ये एक स्टेट गवर्नमेंट को एम्पावर करता है कि वो अपने एरिया में किसी एक पेड़ को, एक पेड़ की प्रजाति को या किसी जंगल को या जंगल के किसी हिस्से को यहाँ पर प्रिजर्व्ड एंड प्रोटेक्टेड घोषित कर सकती है। मतलब, मतलब ये कि सरकार या स्टेट सरकार जिसको भी यहाँ पर, जिस पेड़ की प्रजाति को यहाँ पर प्रोटेक्टेड घोषित करेगी उसे अब काटा या उसे अब डिस्ट्रॉय नहीं किया जा सकता। अगर कोई व्यक्ति ऐसे पेड़ को या ऐसे जंगल को काटता है या उसे डिस्ट्रॉय करता है जो कि सरकार के द्वारा प्रोटेक्टेड घोषित किया गया है, तो उसके लिए यहाँ पे सेक्शन 33 में सजा का प्रावधान है एंड कहा गया है कि अगर आप ऐसे पेड़ को काटते हैं या ऐसे पेड़ों की छाल उधेड़ते हैं या उखाड़ते हैं या फिर यहाँ पर आग लगाते हैं या फिर आपके जो मवेशी हैं उनके द्वारा भी ऐसे पेड़ों को कोई नुकसान पहुंचाया जाता है, तो यहाँ पर आप सजा के हकदार होंगे। क्या सजा मिलेगी? कहता है जी छह महीने तक की सजा और साथ ही में पांच सौ रुपए तक का फाइन आपके ऊपर इंपोज किया जा सकता है। अब सवाल ये उठता है कि क्या भाई मैं अपनी प्रॉपर्टी में खड़े किसी पेड़ को काट सकता हूं?
जवाब है नहीं, आप बिना वजह अपनी प्रॉपर्टी में खड़े किसी पेड़ को नहीं काट सकते हैं। हाँ, अगर आपको यहाँ पर बिना वजह अगर किसी पेड़ को आप काटते हैं तो आपके लिए सजा का प्रावधान क्या है? कहते हैं जी आपके लिए यहाँ पे दस हजार रुपए तक का फाइन एंड तीन महीने की आपको सजा दी जा सकती है। पर अगर आपके पास कोई जेन्युइन रीजन है पेड़ को काटने का तो आप यहाँ पर काट सकते हैं, उसके लिए अलग से प्रावधान या प्रोसीजर यहाँ पर दिया गया। मान लीजिए आपके घर में कोई पेड़ लगा है जो कि आपका रास्ता ब्लॉक कर रहा है, या आपके घर में घर में जो पेड़ लगा है, आपकी प्रॉपर्टी में जो पेड़ लगा है वो डेड हो चुका है, ग्रो नहीं हो रहा है एंड अब वो यहाँ पर किसी काम का नहीं रह गया है क्योंकि डेड हो चुका है पेड़। सो, ऐसे में क्या है कि आपको यहाँ पर एक अथॉरिटी जो होती है आपके यहाँ पे फॉरेस्ट अथॉरिटी जो है या tree अथॉरिटी जो बनाई जाती है आपके शहर की, आपके एरिया की, उनको यहाँ पर रिक्वेस्ट लेटर लिखना होगा एंड उन्हें बताना होगा कि भाई ये मेरी प्रॉपर्टी है, इस प्रॉपर्टी में ये पेड़ है, ये उसकी फोटो है एंड क्योंकि ये कारण है जिसकी वजह से मैं इस पेड़ को काटना चाहता हूँ, मुझे इजाज़त दी जाए। फॉरेस्ट अथॉरिटी के लोग आपके घर आएंगे ऑन साइट इंस्पेक्शन करने के लिए कि वाकई में क्या आपका जो प्रॉब्लम है वो जेन्युइन है। अगर उनको आपका प्रॉब्लम जेन्युइन लगता है तो वो आपको यहाँ पे परमिशन दे देंगे, आप उस पेड़ को काट सकते हैं। बट बशर्त ये रहेगी, शर्त ये आपको साथ में जो जोड़ी जाएगी वो ये रहेगी कि आप इस पेड़ के बदले में कुछ और पेड़ उसी एरिया में, उसी प्रीमाइसेस में उगाएंगे या फिर कहीं और उगाएंगे। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपके ऊपर फाइन इंपोज किया जा सकता है। अब एक और सवाल, सवाल ये कि मान लीजिए मैं सड़क पर जा रहा हूं, मुझे कुछ डिपार्टमेंट के लोग यहाँ पर दिखते हैं कि वो पेड़ काट रहे हैं, ऐसे में क्या मेरे को हक है कि मैं उनको रोक सकता हूँ? तो देखिए यहाँ पर अगर आप बड़े शहरों में हैं, दिल्ली मुंबई जैसे शहरों में हैं जहाँ पर प्रॉपर रूल्स एंड रेगुलेशंस आ चुकी हैं, जैसे कि हमने यहाँ पर देखा महाराष्ट्र का अर्बन एरियाज वाला कानून या दिल्ली का कानून, ऐसे में आप उन लोगों से वहाँ पर अथॉरिटी का जो परमिशन लेटर है वो मांग सकते हैं। आप उनसे कहेंगे कि भाई जो फॉरेस्ट अथॉरिटी या tree अथॉरिटी की तरफ से आपको परमिशन लेटर मिला है इस पेड़ को काटने का, वो हमें दिखाओ। अगर उनके पास है तो आप उनको नहीं रोक सकते, लेकिन अगर उनके पास कोई अथॉरिटी का परमिशन लेटर नहीं है तो आप यहाँ पे तुरंत अथॉरिटी को इन्फॉर्म कर सकते हो, फॉरेस्ट अथॉरिटी भी एंड म्युनिसिपल अथॉरिटी भी, एंड उनको बुला सकते हो और इस पेड़ की कटाई को रुकवा सकते हो। सो ये है कुछ बेसिक सी बातें हमें जो देखने को मिलती हैं पेड़ों से जुड़ी हुई। सो आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा। अगली वीडियो में फिर एक बार मुलाकात होगी। Till then thank you and have a great day ahead. Thank you.